देखें ग्रामीण न्यूज यूट्यूब पर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ग्रामीण न्यूज़। मैं हूं आपके साथ हनी सहगल। इस वक्त मैं मौजूद हूं न्यूज़ संजय कैंप में और यहां पर एक बहुत बड़ी वारदात सामने आई है। एक गरीब परिवार का लड़का अगर किसी को दारू पीने से रोकता है या गलत काम करने से रोकता है तो दारू के नशे में लोग इतने ज़्यादा मग्न हो जाते हैं कि उसी को इतनी बुरी तरह मारकर उसकी हालत ख़राब कर कर उसका पूरा का पूरा जबड़ा तोड़ देते हैं। जब इनका पीड़ित परिवार पुलिस स्टेशन में ओखला पुलिस थाना जो कि यहाँ पर पड़ता है कंप्लेंट करने जाते हैं तो वहाँ पर पुलिस आती तो है सौ नंबर पर, लेकिन उनकी कोई बात नहीं सुनी जाती। जब पुलिस जिन्होंने मारा है उनके घर जाती है तो वहाँ के होने के बाद इस पीड़ित परिवार को कहती है कि राजीनामा कर लीजिए और हजार पाँच सौ रुपये लेकर इस मुद्दे को दबा दीजिए और जो उस बंदे से गलती हुई है या आपके बेटे को मारा गया है, इतना ज़्यादा खून बहा है, लेकिन उसके बदले सिर्फ और सिर्फ कितने में राजीनामा होता है? 500 और हज़ार रुपये में। क्या 500 और हज़ार रुपये में अगर हम डॉक्टर्स के अनुसार आंकड़े चेक करें, किसी का जबड़ा ठीक हो सकता है? किसी का इतना ज़्यादा ब्लड और किसी के पूरे दांत जो टूट गए हैं, क्या वो ठीक हो सकते हैं? यहाँ पर क्या लगता है पुलिस प्रशासन की कितनी बड़ी लापरवाही है या पुलिस प्रशासन ने पैसा खाया है? क्यों एफआईआर नहीं की गई? क्यों इस पीड़ित परिवार की मदद नहीं की गई? क्यों पुलिस प्रशासन ने इनकी हेल्प नहीं करी और इनके मैटर को आगे तक नहीं पहुंचाया? क्यों पुलिस कांस्टेबल ने इनको 500 और 1000 रुपए में राजीनामा करने के लिए कहा? क्यों? बहुत से सवाल हैं। आइए बात करते हैं लड़के की मम्मी से। क्या हुआ था बहन जी? मतलब पूरा का पूरा वारदात, आपका लड़का अगर जाता है जैसे आपने बताया, दारू पी रहे थे कुछ लड़के।
मेरा लड़का यहाँ से, मेरे भाई का लड़का वहाँ पर बैठा था एक, उसकी मम्मी मेरे पास आई एक, मेरे पास आ करके उसने बोला मेरा लड़का कहाँ है, तो मेरा लड़के ने कुछ नहीं पूछा, सीधा चला गया। इसका लड़का जो है चार आदमी लड़कों के संग दारू पी रहा था एक, मेरे लड़के ने एक जरा सा थप्पड़ मार दिया। कहते ना क्यों दारू पी रहा है, मम्मी घर पर तेरे लिए क्यों, कारण ये था मेरे लड़के का, मेरे भाई का लड़का था, उसका मामा का लड़का लगता था, इसलिए मैंने वहाँ पर, हाँ मेरे पड़ोस में रहते हैं, पीछे का बिहार के हैं रहने वाले, लाल बाबू उसका नाम है और उसके नाम दूसरे का नाम विक्की है।
कौन लोग दारू पी रहे थे? वो आपके क्या पड़ोस में रहते हैं?
और मेरे लड़के को गिरा गिरा के मोटरसाइकिलों पे खूब मारा है का, मेरे लड़के का जावरा तोड़ दिया है। मैं सर पुलिस में मदद मांगने के लिए जाती हूँ तो मेरा कोई सुनवाई नहीं करते हैं। मेरे से बोलते हैं पाँच सौ रुपये ले अपने लड़के को का इलाज करा ले का।
ये किसने बोला आपको पाँच सौ रुपए दें?
मेरे को खुद बोला है, रा, रा, राज वो नाम है उनका, ओमवीर सर ने बोला है मेरे को है का। ओमवीर सर ऐसा ही है, कौन है का मैं तो नहीं जानती हूँ का इतना कि भाई कौन है का, मैं तो घर में घरेलू हूँ, अनपढ़ औरत हूँ, पर इतना पता है कि मेरे को राजवीर ने बोला है कि पाँच सौ रुपये सुबह कॉल भी करिए कि आ जाओ पाँच सौ रुपये ले जाओ, राजीनामा कर लो है का। मेरे बेटे का जावड़ा टूट गया, मैं पाँच सौ रुपये में क्या करूँगी का, आप बताइए का। और मेरे घर की स्थिति देखिए, मेरे घर में आदमी नहीं है मेरा, मेरे दो बच्चे हैं, उनको कैसे पाल रही हूँ।
के हैं? हाँ मैं जो है कैसे पाल रही हूँ, इतने दुखों से है, मेरी कोई मदद नहीं कर रहा। मैं हाथ जोड़ जोड़ के बीस तारीख से जा रही हूँ, सर मेरी सुन लो, मेरी रिपोर्ट ले लो, कोई नहीं सुनता है मेरी। है मेरे को बोलते हैं कि जा कुछ कर लेना। उसका लड़का रात भी आया था, जो उसका नाम लाल बाबू है, बोल रहा था क्या पुलिस ने मेरा उखाड़ लिया, जा तू जो करना है सो कर लेना है, का आगे चले जाना है का।
मतलब आप आप ये आरोप लगा रही हैं कि ये जो लाल बाबू हैं इनके साथ पुलिस मिली हुई।
हाँ ये पुलिस से मिले हुए हैं। मैं जब घर बताने के लिए गई तो मैं बाहर निकाल दी, आपने पर्दा बंद कर करके एक पेप्सी पिए, क्या लिया है क्या दिया है वो मैंने नहीं देखा है क्या।
सुन सकते हैं आप लोग, ये जो ओमवीर जी की बात हो रही है ये एएसआई हैं और ये जो मेरे हाथ में आप पेपर देख रहे हैं, इस पूरी वारदात के बाद जब इस लड़के को ट्रॉमा सेंटर में ले जाया गया तो ट्रॉमा सेंटर ने ये बजट बना के दिया है कि इसके फेस की सर्जरी होगी। सर्जरी का एस्टीमेट आप नीचे देख सकते हैं 20 से पच्चीस हजार का है। अब एक पच्चीस हजार की सर्जरी के कारण 500 और हजार रुपए में राजीनामा करने के लिए पुलिस और ये जो लाल बाबू नाम का व्यक्ति है जिन पे ये महिला आरोप लगा रही हैं, वो इनको 500 या हजार रुपए देने के लिए कहता है। अगर उसको ये पर्चा दिखा दिया जाए, पच्चीस हजार रुपए की सर्जरी जो ट्रॉमा सेंटर वालों ने बोली है कि सर्जरी के बिना ये लड़का इनका ठीक नहीं हो सकता, तो क्या 500 और हजार रुपए में क्या हो पाएगा?
अब भी।
क्या 500 और हजार रुपए में उसकी दवाइयां आ जाएंगी या उसका पूरा का पूरा जो जबड़ा उन लोगों ने तोड़ा है? क्या गलती थी उस लड़के की? सिर्फ यही तो थी कि उसने उनको जाकर ये बोला था कि आपकी मम्मी आपको बुला रही है। लेकिन ये दारू जिसके कारण इस दुनिया में बहुत से कांड होते हैं, बहुत सी परेशानियां लोगों को झेलनी पड़ती है। कितनी बार हमारी गवर्नमेंट ने, और हर बार हर पाँच साल बाद सरकार बदल जाती है, हर पाँच साल बाद ये कहा जाता है कि दारू की फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी, दारू पीने वालों की संख्या कम हो जाएगी, ऐसा कोई ठोस कानून क्यों नहीं बन पा रहा? पहले वारदातें थी रेप को लेकर, आज भी वो वारदातें कम नहीं हुई, लेकिन अब ये अल्कोहल की बातें बहुत बढ़ती जा रही हैं। कोई भी ठोस कानून नहीं बन पा रहा, कोई भी सरकार इस पे नियम नहीं उठा पा रही कि नशे नशे में लोग क्या कर जाते हैं। अगर इस व्यक्ति की जान चली जाती तो कौन जिम्मेदार होता? यहाँ का एएसआई, यहाँ का एसएचओ, यहाँ का एसीपी या ये लाल बाबू नाम का व्यक्ति जो इनको इतनी बुरी तरह से मार गया। और बार-बार ये बात आ रही है कि 500 और 1000 रुपए देकर अपनी जान छुड़ाना चाहता है। होता क्या है इस बात पर यहाँ के प्रशासन को, यहाँ के एसएचओ को, Gramin Bharat को जवाब जरूर देना होगा। आगे की तमाम खबरें और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। मैं कैमरामैन पिंटू प्रजापति के साथ हनी सहगल, Gramin Bharat, दिल्ली।
देखिए Gramin Bharat यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।